दो मोबाइल से भी खिंचवा
उधर देख लो, वो बहुत देख से देख लो।
Thank you, thank you guys, thank you.
Thank you, thank you
Love you all.
Mobile से खिंच जाएगा, फोटो खिंच जाएगा।
sir. Congratulation sir, award मिलने के लिए क्या कहना
आप इधर आइए।
thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
चाहिए? सर, हाल ही में आपका शो फिफ्टीन हंड्रेड एपिसोड भी कंप्लीट हुआ है, कितने एक्साइटमेंट रहते हैं आप?
कितने कितने हंड्रेड सही पकड़े हैं?
फिफ्टीन हंड्रेड
हाँ।
<laughs>
तो क्या कहना चाहेंगे सर? सेट में आप लोगों ने काफ़ी सेलिब्रेशन किया, केक कटिंग की, क्या कहना चाहेंगे
नहीं, यही कहना चाहेंगे कि आजकल जो शोज़ चल रहे हैं उनमें दो दो तीन तीन महीने में चीज़ें बंद हो रही हैं। ऐसे में अगर कोई चीज़ छठे साल में चल रही हो, मार्च तीन को हम छः साल पूरे कर लेंगे और पंद्रह सौ एपिसोड तक पहुंच रहे हो, तो ये हम बहुत बड़ी बात है आज की डेट में, जबकि देखने के लिए लोगों के पास बहुत कुछ है, पूरा एक वेब वर्ल्ड है जो काम कर रहा है,
और इस, इसके पीछे इसके पीछे जो सबसे बड़ा सबब है वो मैं समझता हूँ हमारी जो राइटर है उनकी राइटिंग है, जिसे आप बहुत पसंद कर रहे हैं। और मैं चाहता हूँ इसी तरह से आप पसंद करते रहें, आपका प्यार मिलता रहेगा तो छः साल नहीं पूरे बारह साल पंद्रह साल बच्चे भी बड़े हो जाएंगे।
और फिर यहीं से निकल लेंगे।
<laughs>
जी
सर कोविड में आप काफ़ी लोगों को आपने डांटा भी, जो लोग बाहर निकले थे, तो कुछ कहना चाहेंगे कैसे क्राइसिस को?
नहीं, एक्चुअली क्या था, वो डांटा नहीं था, वो एक तरह की प्यार भरी सीख देने की कोशिश थी। बाद में मुझे बहुत डांट डांट पड़ी, क्योंकि हमारा हिंदुस्तान देश ऐसा ही है, अगर आप थोड़ी सी कुछ नसीहत देने लग जाओ तो वो उल्टा आपको ट्रोल करना शुरू कर देंगे। मैंने सिर्फ ये कहा था कि इतना चिल्ला रहे लोग, कह रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखो, ये रखो वो रखो, लेकिन आप कतई ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो कृपा करके उसका ध्यान दें।
लेकिन लोग दे रहे,
हालांकि इस समय हम भी नहीं दे रहे हैं, लेकिन क्या करूं, अब ये भी बात हो सकती है शायद अभी।
नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा नहीं होगा।
<laughs>
कुछ नहीं होगा।
हम्म।
सर, ओ टी टी प्लेटफॉर्म में हम आपको कब देख पाएंगे? केजी टॉकीज नया आया है ओ टी टी प्लेटफॉर्म, आपको हम लोग कब देख पाएंगे यहाँ पर?
भाई हम अब इसमें क्या बताएं यार, तुम इतने अच्छे से भाभी जी घर पर हैं, देख रहा हो तुम्हारे गुर्दे लाल ना हो रहे यार, तुम कहाँ कहाँ देखना चाहोगे हमें यार, हद हो गए, अब
<laughs>
सब जगह देख,
गुर्दे के मुंह को आ जाएंगे हमारे क्या।
नहीं, इसका एक सबसे बड़ा कारण क्या है कि हमारा महीना लगभग चला जाता है, हमारे पास चाह कर भी हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि टाइम नहीं है, सिंपल सी बात है।
अंदर की बात बोलो ना, धोने तक का टाइम ना है, सुबह से आठ से रात के आठ हो जावे हैं।
<laughs>
<laughs>
काफी बिजी रहते हैं ना।
काफ़ी बिजी, काफ़ी।
ओके, बिग बॉस,
और एक चीज़ और है कि हम थोड़े से चैनल के एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट से भी बंधे हुए हैं, उसका भी ख्याल हमें रखना पड़ता है, क्योंकि पहले हमारे साथ जो कुछ भी घटनाएं हुई उसकी वजह से जितने भी चैनल्स हैं बड़े वाले, उन्होंने मेजर एक्टर्स के साथ एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट बनाने शुरू कर दिए हैं।
ओके, हाल ही में एक एक नए एक शो का भी इसी तरह का हुआ है, आ, आपने सुना होगा मराठी चैनल के एक एक्ट्रेस ने शो छोड़ दिया डायरेक्टली, काफी परेशानी, तो
हाँ जी,
कौन सा शो?
कुछ कहना चाहेंगे?
पता नहीं कुछ नहीं, देखिए, ये अपनी अपनी इंडिविजुअल विचारधारा है, लेकिन कमिटमेंट एक चीज़ होती है जिसे हर आदमी का अपना अपना सत्य है। जैसे मैं और टिल्लू हमेशा ये चाहेंगे कि हम कमिटेड रहें चीज़ों के प्रति, क्योंकि हमने उनका कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, ठीक है ना। जब तक वो पूरा नहीं होता तब तक हम साथ रहेंगे।
और हमेशा बने रहेंगे।
हाँ
टिल्लू, जो आज आपको अवार्ड मिला है उसका श्रेय किसको देना चाहेंगे?
यार ये अवार्ड अब मैं क्या बताऊं कि बहुत छोटे थे जब माँ इस दुनिया से गुजर गई, बड़ी बहनों ने हमारा पालन पोषण किया है और बड़े भाई आदिल ज़ैदी ने हमें इस लायक बनाया है, हाथ में कलम दिया है। तो मैं समझता हूँ ये अपनी बहनों को मैं डेडिकेट करना चाहता हूँ, क्योंकि माँ बाप का तो हमारी हर सांस पे हुकूमत है, उनका तो हम शुक्रिया अदा कर ही नहीं सकते। लेकिन अगर बहनें और भाई इस काबिल निकल जाते हैं जो छोटे से बच्चे को पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, मुंबई तक पहुँचाते हैं और ऐसे लोग मिल जाते हैं, बड़ी बात है।
Thank you so much.
ठीक है, धन्यवाद, thank you.
Thank you, thank you.
Photo अपनी खींची नहीं, सुनो अपनी दोनों की।
हो गया मेरा? हाँ आओ।
हाँ।
Sir, sir trophy trophy sir वो भी।